ड्रग केस के बाद पप्लिकली कहा नजराए आरिन खान? किसके निलामी में पहुचे आरिन? आरिन खान ड्रग्स केस में पकड़े जाने के बाद अलग थलग हो गए थे एक महीने जेल में बिताने के बाद आरिन जब से वापस आए हैं वो घर में ही रहे ये पहली बार है कि वो सीधे आईपील के निलामी में नजराए हैं पहली बार उनके साथ सुहाना खान भी इस निलामी में नजराए हाला कि वो कई बाद स्टैंट में खड़ी होकर कॉलकत्ता नाइट राइडर्स को चीर करती नजरा चुकी हैं बता दे सुहाना ने भाई के साथ देनी के लिए पहली बार आईपिल आउक्षन में कदम रखा है या ये भी हो सकता है कि वो भी आरेन की तरह पापा की काम में हाथ बटाना चाहते है आरेन खान को ड्रक्स केस के बाद काफी तगड़ा जट का लगा था उन्होंने जेल में वक्त बिताया और उनकी जमानत या चेका भी दो बार रेजेक्ट हो गई थी साथ ही आरेन ने पापा जिम्मेदारी ली है और उससे बहतरीन तरीके से निभाते हुए भी दिख रहे हैं वो पहले भी आईपिल आउक्षन में नज़र आ चुके हैं अब इस आईपिल आउक्षन में आरेन के साथ चुही चावला की बेटी जानवी भी नज़र आई आरेन ने हाथ में कप पकड़ा हुआ है और उसी के बगल में जुही की बेटी बैठी हुई नज़र आ रही है वही आरेन खान के इस तरह दोबारा पब्लिक में आने से फैन्स बेहत खुश है वो शारुक के बेटे की खूब तारीफ कर रहे है फैन्स आरेन की इन तस्वीरों पर खूब प्यार बरसा रही है आरेन खान आएंगी या नहीं, लेकिन बाकी कामों में वो शारुक कान की तरह बनना चाहते हैं आपको आरेन से क्या उमीद है? हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा And now this is your host Palak signing off and will be back soon in another video, till then stay safe, stay connected, goodbye.